राधिका, तुम ये नहीं करोगे क्यों साइण? मैं यहां रह सकती हूँ, तो यहां के कामकाज में अपना योगदान क्यों नहीं दे सकती? योगदान तुम जरूर दोगी राधिका, मगर ऐसे नहीं, समाज में पहले अज्ञान के कछरे को साफ करके राम जी भला करें साइण कल आपने आने को कहा था, मैं हाजिर हूँ, बताइए क्या काम है काम मेरा नहीं, आपका है मैंने कहा था ना, आपकी पाठशाला के लिए एक अध्यापिका आने वाली है कल से राधिका आपके साथ आपकी पाठशाला में पढ़ाएगी बंबई से मैट्रिक किया है इसने और पूरी बंबई में अववल आई थी यह आपकी पाठशाला को इससे बहतर अध्यापिका नहीं मिल सकते जानते हो क्यों? क्योंकि ये शिक्षा को एक पेशे के तौर पे नहीं देखती है ये शिक्षा को एक अधिकार समझती है जो इसने पाया और जो सब को मिलना चाहिए ये शिक्षा को मा सरस्वती की देन मानती है ऐसे विचारों से जो बच्चों को बढ़ाएगी फिर किसी बाच्चाला को और क्या चाहिए? राधिका मैं जानता हूँ तुम्हें किताबों से कितना प्यार है तुम यही चाहती हो ना कि तुम्हारा जीवन किताबों के साथ बीते समझ लो राम जी तुम्हारी इच्छा पूरी कर रहे है साही यह विद्या मेरा जीवन है किताबों से दूर मैं कैसे रहूँगी साही मैं भी यह सब करना चाहती थी लेकिन इस तरह अपनी क्रियस्ती को छोड़के यह सब करने का अफसर मिलेगा यह नहीं सोचा था मैंने किया अब यही मेरी जिंदगी होगी एक गाउं में रहकर भी उनसे इतना दूर रहना खुद को अच्छे उत्तेश्य के लिए इतना समर्पित कर दो कि उन्हें अपने किये का अहसास हो जाए और वो तुमसे उन्हें अपनाने के लिए कहे ऐसा कभी नहीं होगा हम क्या कमी रहे गई थी हमारी बक्ति में साहीं ऐसा कैसे कर सकते हैं आप हमारे साथ हमारे घर के कलय को हवा क्यों दे रहे हैं मैं तो एक बेसहारा बच्ची को सहारा दे रहा हूं इस लड़की ने हमारे साथ चल किया है श्रीपात के जीवन के साथ इतना बड़ा खिलवार किया है हमारे घर को बिखेर दिया है त्रिष्टी कोन का फरक है आप और कुछ नहीं जहां से आप देख रहे हैं आपको ये आपका घर बिखेरने वाली दिखाई देती है और मेरी नजर में मुझे ये आपका घर समारने वाली दिखती है कभी नहीं सोचाता हमने कि आप हमारे दुश्मन को शरन देंगे लेकिन अच्छा हुआ आपने ऐसा किया हम सब गलत थे जो ये सोचते थे कि आप हमेशा हमारा भला सोचते हैं अब सचाई हमारे सामने है कल मैंने रादिका का त्याक कर दिया था खोद अब भगवान भी आ जाये तो भी मैं रादिका को कभी नहीं अपनाऊंगा साथ ही आज से इसी समय से मैं मेरा परिवार आपका वित्या कर रहा है आज से आप हमारे गुरू नहीं है कर दो राम जी भला करें बाम जी पाल करें वो सैटो को ओम सैटाफ ओम सैटाफ ओम सैटाफ आवार दे आवार देज़ आवार देज़ आवार देज़ आयेगी फिर भोर हटेगा अंधियारा घन भोर आयेगी फिर भोर हटेगा अंधियारा घन भोर काले गेहरे डर के साए जो है तेरे मन में छाए बस एक पल में ढल जाएंगे जो किरपा का सूरज आये उजली सी वो सुबह सुनहरी राहत के उस और मन में धर विश्वास के होगा उजियारा चहूर आयेगी फिर भोर हटेगा अंधियारा घन भोर मन में धर विश्वास के होगा उजियारा चहूर आयेगी फिर भोर हटेगा अंधियारा घन भोर आयेगी फिर भोर हटेगा अंधियारा घन भोर आयेगी फिर भोर आयेगी फिर भोर जोगर सब्सक्राइब अपिर आयेगी फिर अचे अच्छिए वजिस तो नहीं इतने जल्दी ठीकी के कारण कैसे हो जाएगा बिखोश होने का कोई और कान लगता है क्या पदा ये टीका कैसे एसर करता है अब तक जादा लोगों ने हमारे आहां इसे लगवाया भी तो नहीं सब तो विलाहेज से सुनी-सुनाई बाते हैं हाँ हम इसी नियर डॉक्टर को बताना चे आये अब जी लगता है साही फिर किसी की मदद के लिए ध्यान में गए साही हमेशा सब की भलाई का सोचते हैं ऐसे महापुरुषवाज मेरी वज़े से कितना कुछ सुनना पड़ा मेरे कारण ही मेरे ससुराल वालों ने साही से रिष्टा तोड़ दिया साही से रिष्टा जूर जाए फिर कहां टूच पाता है तुम सही समय का इंतिसार करो तुमारे ससुराल वालों का मन भी जरूर बतलेगा शुरू में बहुत लोगों को संदे होता है लेकिन अब की बार जब साही की कृपा का पत्यंतर आएगा तो उन्हें भी एसास होगा कि साही से कोई कितना भी दूर हो जाए साही उससे कभी दूर नहीं होते है उतो नहीं होते है साही उससाई साही ते मदद कीजिये साही साही ते मैंने जैसे ही ठीका लगवाए मैं बेहोच हो गया मुझे लगता है यह टीका मुझ पर उटा नुक्सान कर रहा है नाना तुम्हारे मन का तनाव शरीर पर हावी हो गया और कुछ नहीं तो क्या बिल्कु ठीक हूं मैं साइं हा नाना और अब तुम्हें बीमारी का कोई खत्रा भी नहीं है और यह सब इसलिए हुआ साइं चुकि आपका आशरुवाद मिरे साथ है नहीं नाना यह सब तो मा सरस्वती के आशिर्वाद से हुआ है जिसे हम विज्ञान कहते हैं यह ठीका भी मा सरस्वती के प्रसाद की तरह है जो इस बीमारी से लड़के इनसान का भला करेगा इनसान को खुद दो कदम आगया अकर इस नई करांती का स्वागत करना चाहिए यह दो कदम उठाने के लिए हिम्मत भी तो जुटानी होगी साइं आपने तो मुझे हिम्मत दी बाकि सब लोगों को कौन देगा तुम मैं यह सबक आज तुमने सब को दिया है लोग तुम्हरा यह योगदान हमेशा याद रखेंगे आज तुमने भय को जीत लिया है नाना यह सब को प्रेणा देगा लेकिन अगर यह ठीका किसी के शरीर पर उल्टा असर कर गया तो नाना जब कोई मुश्किल आती है तो उसका हल भी आता है मालिक पर भरोसा रखो और उन सब पर भी जो इस महान उद्देश के लिए अपना जीवन समर्पित कर रहे हैं मैं पाट्शाला जा रहा हूँ आते समय तुम्हारे लिए पुस्ते के लिए आऊँगा ताकि कल तुम अपनी पहली कख्षा के लिए बाट तैयार कर सको मैं पहली बार ऐसा कुछ कर रही हूँ मुझसे नहीं हो पाया तो जहां साही हो वहां आशंका के लिए जगाई कहा होती है साही जवाब मेरे साथ है तो मुझे किसी चीज़ का डर नहीं उम साही तो मेरे साही से वालो जवा साही तो amount साही ता रुंस नहीं यह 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 हाई चांदुरकर जी बिलकुल ठीक हूँ मैं और टीके के प्रसार के लिए तैयार भी हूँ राम जी सब का भला करें करेंगे बिलकुल एक लिए और टीके के लिए गारा की का राम जाई। प्रसार बिलकों एक राम जाइए और इसाना जाना जाए लाए हूँ जंदी गरो काका, पाच्छा के लिए देर हो रही है चलो जब चेक आगे घर चेक आगे, जब चाब एकदम सुस्त हो गए चुपकर, हमेशे असे तुझे पाच्छा छोड़ने जाता रहा हूं कभी देखा है मुझे पागल की तरह बेकार में भागते हुए हम और सुस नहीं हो मैं, समझा ना अगर मैंने दौड़ना शुरू किया तो कोई मुझे पकड़नी पाएगा बस बस काका, दौड़ना भागना आपके उसके बात नहीं अरे रुख बलवन हरा की दिखाओ अभी हराता हूं तुझे काका नहीं यह ने पाओंगे मुझे अभी दिखाता हूं तुझे पगड़ के दिखाओ काता ना मैं हरा दूंगा बलवन्त काता ना काका सुसते है काकी अब गर से को चरी गई और वापस के नहीं आ सकती आई बाबा कह रहे थे कि अपने दोका दिया है क्या दोका दिया है काकी और अब बंबई के जारी है बोलिये ना काकी काका अब बोलिये ना काकी को कि घर चले तुम पाट्शारा जाओ बलवन्त नहीं मैं पेले काकी से कुछूँगा कि वो हमारे गर वापस करने ना सकती आज तुम्हारा पाट्शाला में पहला देन है अध्यापिका के रूप में तुम पाट्शाला चलो मैं थोड़ी देर में हाल दाओ काकी आप मेरे पाट्शाला में पड़ाईगी तब तुम्हे रूस पाट्शालाँगा वही आपसे मिलूंगा रूस बलवन तुम पाट्शाला जाओ तुम तो सच में हमारी नाक कटाने पर अमादा हो चुकी हो बहुत अच्छा कर रही हो तुम बनो अध्यापिका ताकि लोग ये कह सकें कि अनपढ़ शीपाद की पत्नी कैसे उससे हर माईने में सरस है यही सब करना होता तो तुम बंबाई में भी कड़ सकती थी पर नहीं तुमें तुमेरी आखों के सामने रह कर पता नहीं कौन से जनम का बदला निकालना है तुम मुझे सब के सामने नीचे दिखाने में कोई कमी नहीं रखोगी ठीक है करो ऐसा भी कौन से हमारे बीच कोई रिष्टा बाकी रह गया है इसका तुमें मान रखना हो तुमें मान रखने मान रखना है